आदरणीय दिदीबहिनी तथा दाजुभाइहरू, छठ पर्व दुई हजार छयत्तरको सन्दर्भमा यहाँहरू सबैमा सुस्वास्थ्य, सुख समृद्धि र सफलताको।
जो हंसा थे वो उड़ गए और कागा भये दीवान। Nepal में कुछ ऐसा ही हो रहा है। Nepal ने अब भारत के खिलाफ चीन के कहने पर बड़ी साजिश कर दी है। वहीं दूसरी तरफ चीन के बारे में अमेरिका का बड़ा खुलासा और पाकिस्तान को इससे बड़ा झटका रूस नहीं दे सकता है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। चीन की चरणों में बैठा Nepal, या दूसरे शब्दों में यह कहें केपी शर्मा Oli ने अब एक नई भारत के खिलाफ साजिश को रचना शुरू कर दिया है। आपको बता दें, सीसीपी से पहले वाला चीन एक सभ्य चीन था। उसके यहाँ दार्शनिक, संगीतकार बहुत सारे लोग हुआ करते थे। कई ऐसे दार्शनिक थे जिन्होंने भारत का भ्रमण भी करा और बड़े अच्छे-अच्छे लेख भी लिखे, किताबें भी लिखी भारत के बारे में। लेकिन वह दौर अलग था। उसके बाद अचानक से सीसीपी आ गया और सीसीपी ने सत्ता पर जैसे ही कब्जा करा, उसे समझ में आ गया कि अगर लोगों को बस में करना है तो उनकी जड़ों को काटो और जड़ों को काट कर उसके दिमाग पर पूरी तरीके से कब्जा कर लो। और इसके लिए सीसीपी ने सबसे पहले चीन की शिक्षा नीति पर बदलाव कर दिया और वहां की किताबों में यह भर दिया कि चीन को पश्चिमी देशों से खतरा है, पश्चिमी देश चीन के दुश्मन हैं। और अपने बच्चों के दिमाग में यही भरने लगा कि सीसीपी जो भी कर रही है वह सही कर रही है, सीसीपी अपने देश की भलाई के लिए कर रही है। उसका फल यह हुआ कि आज चीन की जनता इससे ऊपर सोच ही नहीं सकती है कि सीसीपी उनके खिलाफ काम कर रही है, सीसीपी उन्हें गलत रास्ते पे ले जा रही है। सीसीपी यानी जिनपिंग का सबसे पहला निशाना होता है किसी भी देश की संस्कृति पर हमला, उसकी संस्कृति को अपने हिसाब से ढालने की कोशिश। आपको याद होगा हमने अपनी न्यूज में बताया था कि Nepal में जो चीन की राजदूत हैं हो यान की, उन्होंने एक बड़ा अभियान चलाया कि आखिर गोरखा सैनिक भारत में सेना में जाने के लिए क्यों उतावले रहते हैं। इसके लिए चीन बेहिसाब पैसे भी खर्च कर रहा है। तो अब जब उनका निष्कर्ष निकल कर आया कि दोनों की संस्कृति एक है, दोनों के देश की जनता के बीच में लगाव है, तो इस लगाव को कैसे तोड़ा जाए। वैसे यह लगाव दशकों पुराना है, लेकिन चीन ने या फिर ये कहें कि जिनपिंग ने उसे तोड़ने के लिए दिमाग लगा दिया।
और चीन के आदेश पर ही केपी शर्मा Oli ने अब अपने पाठ्यक्रमों में बड़ा बदलाव कर दिया है। Nepal की शिक्षा नीति में भी दो बदलाव किए गए हैं। एक तो मंडारिन भाषा को घुसाया गया है, यानी कि गुलाम बनने से पहले गुलामों को मंडारिन सीखना अनिवार्य कर दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ पाठ्यक्रमों में भारत के खिलाफ भर भर कर जहर डाला जा रहा है, ताकि जो बच्चे उन पाठ्यक्रमों को पढ़े उसके बाद उन्हें सिर्फ यही लगे कि भारत ने Nepal के साथ बुरा करा है और Nepal और भारत के रिश्ते कभी भी अच्छे ना हो। आज जो एक खुला रिश्ता और खुलापन है वह तो धीरे-धीरे खत्म हो ही रहा है। जो अगली पीढ़ी आएगी वह सिर्फ दुश्मनी की बात करेगी, अपने उस संस्कृति को खो देगी जिसमें यह कहा जाता है कि राम भारत के हैं तो सीता Nepal की है, यानी कि भारत और Nepal के बीच किस तरह की दोस्ती है यह आप पुराने समय से देख सकते हैं। इस संस्कृति को चीन पूरी तरीके से खत्म करना चाहता है और उसमें कहीं ना कहीं केपी शर्मा Oli अच्छे से साथ दे रहे हैं। अब Nepal के पाठ्यक्रमों में न सिर्फ भारत के खिलाफ पढ़ाया जा रहा है, बल्कि भारत के खिलाफ जो विवादित नक्शा है उसे भी डाला गया है। उस नक्शे के बारे में Nepal का कहना यह है कि जब भारत और चीन के बीच लड़ाई हो रही थी तब नेहरू ने यह कहा था कि इस जगह पर थोड़ी देर के लिए हमारी सेना रहेगी और बाद में उस जगह को भारत ने हथिया लिया, जबकि भारत इस काल्पनिक कहानी की, इस मनगढ़ंत कहानी की विरोध करता है। जैसा कि हम लोगों ने अपनी पिछली न्यूज में आपको बताया था कि चीन ने बड़ा धोखा दिया है Nepal को, जिसकी वजह से Nepal में महंगाई है और बेमाने तरीके से दाम बढ़े हैं, लेकिन फिर भी केपी शर्मा Oli के आंखों पर पड़ी पट्टी नहीं हट रही है। वह बिल्कुल ऐसे काम कर रहे हैं जैसे कि वह Nepal के प्रधानमंत्री नहीं बल्कि चीन के एक प्यादे हों। पाकिस्तान को ऐसा लगता है कि रूस एक दो युद्धाभ्यास अगर पाकिस्तान के साथ कर लेता है तो वह पाकिस्तान का अजीज हो गया और भारत की जगह रूस में पाकिस्तान ले सकता है। हाल ही में जो कावकाज 2020 सैन्य अभ्यास हुआ रूस में, उसे लेकर शायद पाकिस्तान को ऐसा ही कुछ लग रहा था। लगे हाथे एससीओ मीटिंग में पाकिस्तान ने जो बचकानी हरकत करी या यह कहें छिछोरी हरकत करी कि रूस के मना करने के बावजूद विवादित नक्शे को दिखला दिया, उसकी वजह से रूस की नजरों में और भी ज्यादा गिर गया। और अब इसका ताजा प्रमाण यह मिल रहा है कि रूस ने कावकाज 2020 की अपनी ऑफिशियल वीडियो डाली है।
सा-, जाहिर सी बात है, ऑफिशियल वीडियो डालने का मतलब हो गया कि उस वीडियो में जो भी प्रमुख देश जिनको रूस यह समझता है कि इनको महत्व दिया जाना चाहिए, उनको शामिल किया गया था। उस वीडियो के अंश में पाकिस्तान बिल्कुल लास्ट लाइन में दिख रहा है। अब इससे अंदाजा आप ये तो जरूर लगा सकते हैं कि पाकिस्तान की क्या औकात है रूस के नजर में। वहीं दूसरी तरफ अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने एक बड़ा दावा करा है कि चीन ने अपनी बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइलों के उत्पादन और परीक्षण पिछले 10 साल में बहुत तेज कर दिए हैं और उसके विश्लेषक यह मानते हैं कि इतिहास में सबसे बड़ी तैयारी करी है चीन ने। अमेरिका खुफिया एजेंसी ने पिछले हफ्ते एक मीटिंग के दौरान एक सैटेलाइट तस्वीरों को जारी करा। एजेंसी नाटो सैन्य अलायंस को चीन के परेड की दो अलग-अलग तस्वीरें दिखा रही हैं। ये तस्वीरें 10 साल के अंतर पर ली गई हैं और तियानमेन स्क्वायर पर ली गई है, जहां 1 अक्टूबर को नेशनल डे मनाता है चीन। करीब 10 साल पहले यानी कि 2009 में सैन्य परेड में मिसाइलें सिर्फ शून्य दशमलव चार आठ किलोमीटर तक शामिल थी, जबकि 2019 की तस्वीर में ये 10 गुना ज्यादा हो गई और 4.3 किलोमीटर तक पहुंच गई। ऐसा माना जा रहा है कि 2020 में कोरोना की महामारी होने के बावजूद चीन ने कम से कम 70 परीक्षण किए और इस दौरान बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइलों का भी परीक्षण किया गया। 2019 में चीन ने 225 बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च किए, जो कि दुनिया में सभी देशों से मिलाकर सबसे ज्यादा है और ये बेहद खतरनाक हथियार भी हैं। वैसे तो रूस और अमेरिका ने 15,000 तक अपने परमाणु हथियारों को सीमित रखने का फैसला किया, लेकिन चीन ने ऐसा मिसाइल सिस्टम डी एफ फोर्टी वन बनाया है जो कि 9,000 मील तक वार कर सकती है, यानी कि अमेरिका में सिर्फ 30 मिनट के अंदर 1000 परमाणु हथियार गिरा सकती है। वैसे चीन के इरादे साफ नहीं दिख रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से मौजूदा महामारी को गुप्त रखा गया, वैसे ही परमाणु हथियारों के प्रोग्राम के बारे में भी अमेरिका की कुछ ऐसी ही राय है। आपकी क्या राय है? Nepal अपने पाठ्यक्रमों में बदलाव करके क्या भारत के प्रति नफरत फैलाना चाहता है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं।